Mahendra Singh Dhoni IPL 2024 में खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, ये इस बात पर निर्भर करता है कि उनकी सेहत कैसी रहती है। उनका वो पैर जिसको लेकर वो लंगड़ा रहे थे, बस से उतरते वक्त जो एक कंपन सी नजर आती थी उनके पैरों में, वो ठीक होती है या नहीं होती है। ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि धोनी ने भी अपने लास्ट मैच में कहा कि टाइटल हम जीत गए हैं, बहुत खुशी मुझे है, ऐसा लग रहा है कि ये बेस्ट समय है कि इस टाइम मैं संन्यास का ऐलान कर दूं, लेकिन जिस तरह से सभी 16 मैच में मुझे होम कंडीशन का एहसास कराया गया, जिस तरह से लोगों ने मेरे लिए बरसात में खड़े होकर इंतजार किया, मुझे अब मैच देखने के लिए वो भीगते रहे, सड़कों पर सोए, दूर दराज से आए पैसे खर्च करके, मैं ट्रिब्यूट के तौर पर उन्हें एक साल देना चाहता हूं। अब खबर आई है कि महेंद्र सिंह धोनी के घुटनों का Operation हुआ है। महेंद्र सिंह धोनी का जो Operation है वो Mumbai के कोकिलाबेन अस्पताल में हुआ है और डॉक्टर पादरीवाला ने उनका ये Operation किया। डॉक्टर पादरीवाला के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, ये वही डॉक्टर हैं जिन्होंने ऋषभ पंत को जब चोट लगी थी अभी हाल फिलहाल में, तो उनका भी Operation इन्हीं के द्वारा किया गया था। तो इन्हें आप इस फील्ड में वन ऑफ द बेस्ट मान सकते हैं। और ओलंपियन हमारे नीरज चोपड़ा साहब जो हैं, उनका भी Operation इन्होंने ही किया था। अब मुझे नहीं पता कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस आईपीएल में नोटिस किया था कि धोनी ऊपर बल्लेबाजी करने नहीं आते थे, वो ज्यादातर लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करते थे और लोअर ऑर्डर में भी वहां तक संभव हो जहां तक गेंदबाज के आने का मौका ना बन जाए। वो कोशिश कर रहे थे कि सीजन में बल्लेबाजी जितना ना कर सके उतना अच्छा है। और इसको लेकर कई लोगों ने कहा कि उनकी उम्र हो गई है, कई लोग तरह-तरह की बातें कर रहे थे। लेकिन जब लोगों ने देखा कि यार धोनी आते हैं और चार गेंद में दो गेंद पे छक्का मार देते हैं, उसके बाद पहले क्यों नहीं आते, कई लोगों को डाउट हुआ। तो इसकी कहानी है कि जो पहला मैच आईपीएल का था गुजरात के खिलाफ, उस मैच में महेंद्र सिंह धोनी को चोट लग गई थी। दीपक चहर गेंदबाजी कर रहे थे, उन्नीसवां ओवर था और उनकी एक बॉल जाती है जिसको पकड़ने के लिए धोनी लपकते हैं और उस लपकने के दौरान वो गिर पड़ते हैं। गिरने का असर यह होता है कि उनके घुटने पर गंभीर चोट लग जाती है। वो आईपीएल के पहले मैच में ही कराहने लगते हैं। अब देखिए, आदमी कितना भी फिटनेस पर ध्यान दे दे, उम्र एक ऐसी चीज होती है जो चोट को लेकर आती है और घुटने की चोट तो ऐसी है जो अच्छे अच्छे खिलाड़ियों को परेशान कर गई है। मसलन आपको याद होगा रविंद्र जडेजा Operation करवाए थे, सुरेश रैना को 2007 से दिक्कत थी, वो भी लंबे समय तक झेले। उस तरफ भी हम जाएंगे, उनकी भी कहानी सुनाएंगे। लेकिन वो जो पहले मैच में चोट लगी थी उसकी वजह से धोनी को समस्याएं हो गई थी और इस वजह से धोनी ना विकेट के पीछे बहुत ज्यादा डाइव कर पा रहे थे। कई बार नाराज होते थे जब वाइड बॉल दो बॉल जाती थी।
और यही वजह रही कि महेंद्र सिंह धोनी जो थे वो आईपीएल के सारे मैचों में लगातार लोअर ऑर्डर में रहे। विकेट कीपिंग में उनको समस्याएं रही। आपको भी मैच याद होगा जब धोनी ने कह दिया था कि अगर मेरे गेंदबाज इसी तरह से वाइड बॉल फेंकेंगे या एक्स्ट्रा बॉल देंगे तो फिर उन्हें एक नया कप्तान ढूंढना पड़ेगा। वो इशारा इस बात को लेकर था कि अगर आप बहुत वाइड बॉल फेंकेंगे तो मुझे उस तरफ जाना पड़ेगा और उसके चक्कर में उनके घुटनों को समस्याएं हो सकती हैं, जिस वजह से शायद वो ना खेल पाएं और अगर नहीं खेलेंगे तो जाहिर सी बात है आ, उन्हें एक नया कप्तान ढूंढना पड़ेगा। लेकिन इस बात को लोग उस वक्त बहुत तरीके समझ नहीं पाए थे, लेकिन अभी बात निकल कर आई है। और यही वजह है कि महेंद्र सिंह धोनी ने बल्लेबाजी भी जो है वो लोअर ऑर्डर में नहीं की थी। कई लोगों ने माना कि शायद वो बल्लेबाजी नहीं कर सकते हैं, लेकिन अब आपको बताते हैं कि दो बड़े खिलाड़ियों जिनकी वजह से इसी घुटने की चोट से नुकसान हुआ था। एक Ravindra Jadeja, Ravindra Jadeja T twenty world cup से ठीक पहले बाहर हुए थे और उसका खामियाजा हमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में उठाना पड़ा था। हालांकि बाद में जब वो लौटे तो बॉर्डर गावस्कर सीरीज में जिस तरह से वो छाए वो अलग बात थी, लेकिन अब जडेजा को भी घुटने का Operation कराना पड़ा था और उन्हें भी काफी समस्याएं हुई थी। उससे पहले सुरेश रैना को 2007 से समस्या थी, लेकिन उस समस्या को उन्होंने खींचा और बाद में उन्होंने भी Operation कराया और तकरीबन छह महीने का वक्त जो है उसमें फिट होने में लगा। और यही वजह है कि धोनी ने इस लास्ट मैच में कहा था कि अभी उनके पास छह से सात महीनों का वक्त है, खासतौर पर मिनी ऑक्शन में वो डिसाइड करेंगे कि उन्हें आगे खेलना है या फिर आईपीएल करियर में थैंक यू कर दे। हालांकि एमएस धोनी को लेकर बहुत सारे मीम्स भी बनते रहते हैं कि आ, एक मीम बड़ा सोशल मीडिया पर वायरल हो जिसमें कहा जाता है कि विराट कोहली और शिखर धवन कमेंट्री कर रहे हैं और यशस्वी जायसवाल के रिटायरमेंट पर वो कह रहे हैं कि क्या धोनी इस साल रिटायर होंगे, तो उसमें बात निकल कर आती है कि धोनी कहते हैं नहीं नहीं अभी डिसाइड नहीं किया, अभी दो चार साल और हम खेलेंगे। लेकिन जोक्स अपार्ट, महेंद्र सिंह धोनी के फैंस चाहते हैं वो खेलें और इम्पैक्ट प्लेयर की वजह से उन्हें काफी फायदा भी होता है क्योंकि एक एक्स्ट्रा बैट्समैन जो है वो अपनी टीम में खिला सकते हैं और इस वजह से धोनी जैसा ब्रेन जो है वो लगातार क्रिकेट में एक्टिव रहे, इसकी लोग दुआएं करें। हालांकि इस साल बहुत सारे लोग ये मान रहे थे कि धोनी का ये लास्ट आईपीएल है और ये भी एक बड़ी वजह थी कि महेंद्र सिंह धोनी को लेकर प्रार्थनाओं का दौर जो था वो बहुत ज्यादा था। इनफैक्ट मैच हारने के बाद हार्दिक पांड्या का जो स्टेटमेंट था वो भी इस बात को लेकर बहुत वायरल हुआ था कि किस तरह से हार्दिक ने कहा कि धोनी के खिलाफ हारना उन्हें चल जाएगा क्योंकि वो इकलौते इंसान है जिनको लेकर ब्लेसिंग लोगों की ज्यादा है और अच्छे लोगों को दुआएं मिलती हैं। लेकिन फिलहाल धोनी का Operation हो गया है और धोनी के Operation के बाद जो उनकी रिकवरी है वही ये डिसाइड करेगी कि महेंद्र सिंह धोनी का क्रिकेट में फ्यूचर क्या होगा। क्या वो CSK के डगआउट में नजर आएंगे? हालांकि डगआउट में लोग भूल जाते हैं, मास्टर ब्लास्टर तेंदुलकर आज Mumbai के डगआउट में उनको उतनी हाइप नहीं मिलती है, तो डगआउट में धोनी नजर आएंगे या फिर एक प्लेयर के तौर पर कम से कम एक सीजन उन्हें हम और आप देख पाएंगे। खैर जो भी है, धोनी को रिकवरी के लिए विशेष और let's just hope कि अगले सीजन धोनी आए, एक सीजन हमें और एंटरटेन करें क्योंकि आईपीएल धोनी के बिना अधूरा है।